तो भाई स्वागत है आप सबको फिर से एक और नए वीडियो में। Minnal Murali, ये बस 18 करोड़ में बनी एक मलयालम सुपर हीरो फ़िल्म है, जो कि डायरेक्ट netflix पर आया था और इसे बहुत ज़्यादा पसंद भी किया गया था, क्योंकि ये है ही अच्छा भाई। डायरेक्टर इसे इतनी मधुरता से बनाए है और इसके अंदर इतना डिटेल सब छोड़े है कि क्या बताए। जैसे कि जेसन को इसमें टेलर वाला की तरह दिखाना था तो उसका दुकान में, घर में, हर जगह जेसन का टेलर वाला लेवल दिखाया है, पर किसी ने नोटिस किया नहीं। शिबू को जेसन का बनाया हुआ शर्ट पहना के उसे जेसन के हाथों ही फाड़ना था तो उससे पहले उस शर्ट को जेसन के दुकान में दिखाया है, पर किसी ने नोटिस किया नहीं। बिंसी के शादी में जब जेसन और उसका भांजा बिरयानी खाने जा रहे होते तो तब जेसन सबको धक्का दे देता है, जिसके बाद के सब गिर जाते हैं, पर शिबू नहीं, क्योंकि उसके पास भी जेसन जैसा पावर है भाई, पर किसी ने नोटिस किया नहीं। आखिर में Saint George and the dragon का संकेत देकर जेसन को सेंट जॉर्ज और शिबू को ड्रैगन की तरह दिखाया है, पर किसी ने भी नोटिस किया नहीं। मतलब बोले तो डायरेक्टर ने इसमें बहुत मेहनत किया है यार, और हम ऑडियंस के लिए ऐसे बहुत से डिटेल्स छोड़ा है। पर अफसोस की बात यह है कि बहुत से फिल्मी भाई को ये फ़िल्म अच्छा तो लगा, लेकिन डायरेक्टर का छोड़ा हुआ ये सारी डिटेल्स को पकड़ नहीं पाया, जो कि एक दुख की बात है। पर कोई बात नहीं, क्या हो गया भाई, कुछ नहीं, आपका ये भाई है ना, आप टेंशन मत लो, आराम से बैठो, हम आपके लिए बहुत सारी डिटेल्स को ढूंढ के निकाल चुके हैं, जिसे कि अभी हम आगे देखने वाले हैं, ठीक है। तो देरी किस बात की भाई, चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले स्टार्टिंग वाला सीन, ये सीन देखकर आपने क्या समझा? यही ना कि एक पुलिस ऑफिसर बाप है जो अपना बेटी के ऊपर नज़र रख रहा है, किसी के बात पे ध्यान नहीं दे रहा, क्योंकि अपने बेटी के आशिक को रंगे हाथों उसे पकड़ना है, तो बेटी का आशिक बोर्ड से आता है, बेटी से बात करता है और बेटी का बाप बेटी का आशिक को मज़ा चखाता है, यही ना। लेकिन नहीं भाई, इसी स्टोरी के अंदर डायरेक्टर ने एक और स्टोरी भी दिखाया है, वो भी बड़ी चालाकी से, जैसे कि शायद फिल्मी भाइयों के अलावा नॉर्मल ऑडियंस तो ध्यान दिए ही नहीं होंगे, पर आप चिंता मत करो, हम है ना। तो देखो ये सीन में जब बिंसी के पापा बिंसी के ऊपर नज़र रख रहे थे, तो ये दरोगा साहब बिंसी के पापा को कुछ केले की चोरी के बारे में बताना चाहते थे, पर बिंसी के पापा सुनते ही नहीं, बोलते हटाओ यार, मुझे अपनी बेटी के ऊपर ध्यान देना है। तो असल में वो दरोगा साहब वही केले चोरी के बारे में बताना चाहते थे जो केले की यही बंदा ने चुराया था, पर सज्जन साहब को तो अपनी बेटी की पड़ी थी, इसलिए जब वो अपना गुस्सा जेसन पर उतार रहे थे तब वो केले चोरी करने वाला बंदा चला जाता है और आगे जाकर यही बंदा एक बकरी चुराता है। याद है ना जेसन का पासपोर्ट वेरिफिकेशन रिजेक्ट वाला सीन? हाँ, तो यहाँ वो चोर फिर से दिख जाता है और वो चुराया हुआ बकरी भी हमें पुलिस स्टेशन के बाहर दिख जाता है। और मज़े की बात क्या है पता है, यही बकरी को भी हमें जेसन का एंट्री सीन पे दिखाया गया था जब वो बिंसी से मिलने आ रहा था। फ़िल्म का पचास मिनट रन टाइम पहले यार। और अभी भी आप अगर सोच रहे हो कि भाई इसने बकरी कब चुराया, वो भी तो दिखाना चाहिए था, तो भाई हाँ, इसका बकरी चुराने वाला सीन भी हमें दिखाया है, पर शायद किसी ने नोटिस ही नहीं किया होगा। शिबू जब बोट पे उषा को ताड़ रहा था, याद करो, मतलब अब आप समझे कि स्टार्टिंग का वो एक सीन में हमें कितना कुछ दिखाया गया था। बिंसी के पापा को, इस चोर को, आगे चोरी होने वाला उस बकरा को, सब, मतलब कैसे यार। यही होता है एक डायरेक्टर का टैलेंट, जो कि बिना कुछ बोले स्क्रीन में दो तीन स्टोरी चला देता है और किसी को पता भी नहीं चलता है ना। तभी तो बाद में ऐसे ये सारी डिटेल्स को जानकर मज़ा आता है ना भाई। हाँ, लेकिन भाई फिर भी हमें एक बात समझ नहीं आता कि जब ये सारा में ही डायरेक्टर अपना इतना दिमाग लगाए तो फिर उस चोर को ऐसे क्यों छोड़ दिए, क्योंकि वो चोर आगे भी हमें दिखता है एक्टर सुदेश वाला सीन में। ये एक्टर को देखने के लिए तो रिक्वेस्ट कर रहा था वो, जिसके बदले में सज्जन साहब खुद मना कर दिए थे, तो फिर यहाँ पे ये कहाँ से टपक पड़ा हमें बताया ही नहीं। लगता है बाद में सज्जन साहब पिघल गए होंगे, है ना। अब सिमिलरिटी देखो, हीरो और विलन के बहुत सारे सिमिलरिटी तो आपने नोटिस किया ही होगा, जैसे कि इन दोनों का माँ नहीं था। जीएफ के चक्कर में रहते टाइम इनके ऊपर बिजली गिरा था। बिजली गिरते टाइम ये लोगों का लाल कपड़ा पहनना, बिजली गिरने के बाद इनके मुंह से कुछ निकलना, सुपर पावर मिलना, दीवार तोड़ना वगैरह वगैरह, है ना। पर एक बात और शायद आपने नोटिस नहीं किया होगा, जो कि इन दोनों के लाइफ में इन सब के जैसा ही सेम था और जिसे डायरेक्टर ने बहुत ही चालाकी से दिखाया था। देखो जैसन के लाइफ में वैसे तो उसके करीबी बहुत सारे लोग हैं, पर वो उन सबसे ऊपर अपनी बहन को ही मानता है, क्योंकि भाई उसका बहन हमेशा उसे मदद करता है विदेश जाने के लिए खुद का जेवर वगैरह भी देकर। तो उसी बहन के ऊपर जब उसका जीजा हाथ उठाता है तो पहली बार वहाँ जैसन किसी आदमी के ऊपर अपना पावर का यूज करता है, अनजाने में ही सही। और आगे जाकर वही आदमी को ही पहले पता चल जाता है कि जैसन के पास सुपर पावर है। ठीक ऐसे ही शिबू के लाइफ में भी एक आदमी है, याद आ रहा है कि नहीं? अरे वो चाय दुकानदार यार। जैसे जैसन अपने बहन के वजह से जीजा के ऊपर पावर का यूज किया, वैसे ही यहाँ शिबू उषा के वजह से ये चाय दुकान के ऊपर पावर का यूज करता है, क्योंकि ये भाई साहब भी ठीक उसी के जैसा उषा को बुरा भला कह रहा था। और आप सबको तो पता है शिबू उषा को कितना चाहता है, तो ये कैसे छोड़ता है यार। हाँ तो जैसन का स्टोरी में जैसे उसका जीजा वो बंदा होता है उसका पावर के बारे में जानने वाला, वैसे ही शिबू का लाइफ में भी यही वो बंदा होता है जिसे कि पहले शिबू के पावर के बारे में पता चलता है। मतलब समझ रहे हो, दोनों के लाइफ में एक एक बंदा होते हैं जो कि इनके पावर के बारे में जान जाते हैं। और मजे की बात यह है कि ये दोनों ही इन लोगों का सच को बाहर भी लाते हैं। जैसन को अपना जीजा जेल में डाल देता है और शिबू के बारे में तो आपको पता है ही, वो चाय दुकानें गांव छोड़कर जाने का नाटक करके शिबू को पकड़वा देता है। सब कुछ एकदम सेम है। डायरेक्टर ने इसके ऊपर अच्छे से मेहनत किया था, पर कुछ भाइयों शायद इसे मिस कर दिए होंगे, इसलिए बता दिया। अब गुड और बैड, देखो इसमें अच्छाई और बुराई को दिखाने के लिए कलर का सहारा लेकर डायरेक्टर ने एक और मस्त सा डिटेल्स छोड़ा है, पर उसे भी शायद बहुत लोग मिस कर दिए होंगे। जैसा कि जैसन के पास हमें एक सफेद बिल्ली दिखाते हैं और व्हाइट कलर क्या सिग्निफाई करता है ये तो आपको पता ही होगा, वो पीस, प्यूरिटी, स्पिरिचुअलिटी और इनोसेंस को सूचित करता है। तो शिबू के पास हमें एक काला बिल्ली दिखाते हैं, मतलब ब्लैक कलर, जो कि सैडनेस, डिप्रेशन, इविल, फियर, विद्रोह जैसे कई बुरी बातों को दर्शाता है। हीरो सही था तो अपना छाप व्हाइट कलर में लिख के छोड़ता था और विलन अपना छाप ब्लैक कलर में लिख के छोड़ता था। ऐसे ही जैसन का घर में थोड़ा ब्राइट टोन में दिखाते हैं तो शिबू का घर में थोड़ा डार्क टोन में दिखाते हैं। अब इसके आगे तो लगता है भाई क्लाइमैक्स में भी डायरेक्टर ने ये खेल खेला है। शिबू को मारते टाइम हमें जैसन के साइड में ब्लू कलर दिखाया है जो कि जी वन की तरह अच्छा है, तो साइड में हमें थोड़ा रेड कलर जैसे दिखाया है जो कि रावण की तरह बुरा है। ये बस एक छोटा सा एग्जाम्पल था, इसे कुछ और मत समझना, ठीक है। तो ऐसे ही भाई डायरेक्टर ने मस्त कलर के जरिए अच्छाई और बुराई को दर्शाया था, पर कुछ फिल्में भाई शायद इसे मिस कर दिए होंगे। ये फिल्म में जैसन और शिबू के ऊपर क्रिसमस के पिछली रात यानी 24 तारीख को बिजली गिरता है, जो कि आप ये नोट पे भी देख सकते हो। मतलब 24 दिसंबर से ये लोगों के अंदर सुपर पावर आती है और ये फिल्म भी 24 दिसंबर को ही रिलीज होती है। ये सीन में हमें ब्लैक बोर्ड पे जनवरी 2 तारीख दिख जाता है, जो कि टाइमलाइन के हिसाब से एकदम परफेक्ट है। जैसन के ऊपर 24 तारीख बिजली गिरा, फिर उसे कुछ दिन खांसी हुआ और 4-5 दिन बाद वो ठीक हो गया। उसके अंदर हमें जैसन का भांजा को भी घर में देखते हैं, वो स्कूल नहीं जाता क्योंकि ये टाइम तो स्कूल छुट्टी रहता है। फिर 1 तारीख को भी नहीं, सीधा 2 तारीख को स्कूल खुलता है और वही डेट हमें ब्लैक बोर्ड में भी दिख जाता है। दासन का घर कुछ ऐसा है, पर जब पास्ट का सीन दिखाया जाता है तो कुछ ऐसा दिखता है, क्योंकि तब सब कुछ ठीक था ना भाई। और अब दासन का हालत थोड़ा टाइट है, समझ रहे हो। और इसमें शिबू के पापा को भी शायद कोई नोटिस नहीं किया, पर यही भाई सब के वजह से तीन कांड भी हुआ। इन्हें बीड़ी पीने का बहुत शौक है, ये तो आपने देखा ही होगा। तो उसी बीड़ी के वजह से पहला नाटक वाला कांड होता है, जहाँ जैसन के पापा मारे जाते हैं। आपको क्या लगा वो कोई और है? अरे नहीं भाई, ये हमारे गुंडा भाई शिबू का पापा ही है। अब दूसरा कांड हुआ जैसन के दुकान वाला, जो कि इन्हीं के वजह से ही होता है, क्योंकि ये घर में पटाखे बनाते हैं और भर भर के बारूद रखते हैं, जहाँ से शिबू को वो बारूद मिलता है। और तीसरा तो आपको पता ही है, क्योंकि अब उसी का घर जलता है भाई। मतलब ये भाई सब की वजह से कितना कुछ कांड हुआ है, पर शायद किसी को इनके बारे में पता ही नहीं है, है ना। अब कौवा, पता नहीं, हमें थोड़ा बहुत ऐसा भी लगता है डायरेक्टर ने शिबू का कैरेक्टर को जैसे कौवा के साथ भी जोड़ा है, क्योंकि उसके आसपास हर जगह कौवा दिख जाता है भाई, और वो दूर बैठ के उषा को ताड़ता भी कौवा के जैसे ही है। ऐसे में हम क्या समझे बताओ। और आप सबको तो पता है कौवा के कुछ हरकतों को शगुन अपशकुन माना भी जाता है। खैर इससे भी अच्छा एक और आइडिया है कौवा से शिबू को कनेक्ट करने की। शिबू का एंट्री सीन में हमें पहले तीन कौवा को दिखाया जाता है, जो कि शायद शिबू के लाइफ के तीन पर्सन है, दासन, उषा और उसकी बेटी। एक कौवा जैसन का दुकान के ऊपर बैठा होता दिख जाता है, तो शिबू का उन तीनों चहितों में से एक कम हो जाता है, और दो कौवे शिबू के घर के बाहर दिख जाते हैं, तो बाकी दो शिबू के घर में जल जाते हैं। वैसे इसे डिटेल नहीं, मजाक की तरह हमें लेना चाहिए, क्योंकि ऐसा कुछ शायद होगा नहीं, पर इंटरेस्टिंग लगा तो बता दिया। अब एक और बात भाई, पता नहीं इसमें क्यों किसी को भी अपना पहला प्यार नहीं मिलता। हीरो को अपना बचपन का प्यार नहीं मिलता, हीरोइन को अपना बचपन का प्यार नहीं मिलता, और ना ही विलन को अपना बचपन का प्यार मिलता है। सब लोगों का पहला प्यार किसी दूसरे से शादी कर लेते हैं, नहीं तो किसी और के साथ भाग जाते हैं या मारा जाते हैं, पर पहला प्यार से नहीं मिलते, है ना। लगता है इसे शायद आपने भी नोटिस किया होगा। खैर छोड़ो, तो मतलब भाई ये था मिन्नल मुरली फिल्म का छोटे बड़े डिटेल्स, जिसे कि डायरेक्टर बड़ी चालाकी से दिखाए थे। हमें लगा आप में से कुछ फिल्मी भाई इसे मिस कर दिए होंगे, इसीलिए ये वीडियो आपके लिए बना लिया। अब आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा? क्या आप भी इनमें से कुछ डिटेल्स के बारे में पहले से जानते थे, या कुछ और डिटेल्स भी इसमें है जो कि हमने मिस कर दिया है और आपको उसके बारे में पता है, तो प्लीज कमेंट करके हमें जरूर बताना। तो चलो अब इस वीडियो को यहीं खत्म करते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई सब्सक्राइब कर लो।